Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट शांति समझौते के बारे में। एक ऐतिहासिक घटनाक्रम में भारत सरकार और Manipur सरकार ने घाटी स्थित Manipur के सबसे पुराने हथियारबंद समूह यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट के साथ शांति समझौते पर नई दिल्ली में हस्ताक्षर किए हैं। UNLF का गठन 1964 में हुआ था और यह भारतीय क्षेत्र के भीतर और बाहर दोनों जगह काम कर रहा था। यह समझौता पूरे पूर्वोत्तर, विशेषकर Manipur में शांति के एक नए युग की शुरुआत को बढ़ावा देने वाला है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विजन और केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री amitshah के मार्गदर्शन में भारत सरकार ने उग्रवाद समाप्त करने और विकास को बढ़ावा देने के लिए 2014 से पूर्वोत्तर के कई सशस्त्र समूहों के साथ समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। अब हम बात करेंगे समझौते के महत्व के बारे में। भारत सरकार की संघर्ष समाधान पहल के हिस्से के रूप में उत्तर पूर्व के कई जातीय सशस्त्र समूहों के साथ राजनीतिक समझौतों को अंतिम रूप दिया गया है। ये पहली बार है जब घाटी स्थित मणिपुरी हथियारबंद समूह हिंसा छोड़कर मुख्य धारा में लौटने और भारत के संविधान और देश के कानून का सम्मान करने पर सहमत हुआ है। यह समझौता न केवल UNLF और सुरक्षा बलों के बीच विरोध को समाप्त करेगा, जिसने पिछली आधी शताब्दी से अधिक समय से दोनों पक्षों की ओर से बहुमूल्य जिंदगियां ली हैं, बल्कि समुदाय की दीर्घकालीन चिंताओं को दूर करने का अवसर भी प्रदान करेगा। मुख्य धारा में UNLF की वापसी से घाटी स्थित अन्य सशस्त्र समूह भी आने वाले समय में शांति प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित होंगे। सहमत जमीनी नियमों के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए एक शांति निगरानी समिति का गठन भी किया जाएगा। यह समझौता राज्य में शांति और सामान्य स्थिति बहाल करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम साबित होगा। अब हम बात करेंगे कि UNLF क्या है। यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट की 1964 में स्थापना की गई थी। ये Manipur के सबसे पुराने सशस्त्र समूहों में से एक है। इसके ज्यादातर सदस्य मैतेई समुदाय से आते हैं। इस उग्रवादी संगठन की स्थापना 24 नवंबर 1964 को अरम्बम समरेंद्र ने की थी। वह मैतेई समुदाय से थे। संगठन के जनरल सेक्रेटरी भी यही थे। ग्रुप के संस्थापक अध्यक्ष कलालुंग कोमई एक नागा थे और इसके उपाध्यक्ष थान कोपाओ सिंह सिट नामक कुकी थे।
यूएनएलएफ का मकसद Manipur को भारत से आज़ाद करवाना और एक स्वतंत्र Manipur बनाना था। स्थापना के साथ इस उग्रवादी संगठन ने अपनी सदस्यता बढ़ाना शुरू कर दिया था और अपने सामाजिक काम भी जारी रखे थे। UNLF के टॉप अधिकारियों ने 1971 के युद्ध में भारत के खिलाफ जाकर पाकिस्तान का साथ दिया था। इस ग्रुप के चीन के साथ भी कनेक्शन की बात कही जाती है। ऐसा भी कहा जाता है कि ये ग्रुप मदद मांगने के लिए चीन से वार्तालाप करता रहा है। The South Asia terrorism portal website के अनुसार UNLF के नेता एन विश्वेंद्र सिंह और उनके साथियों ने 1975 में चीन से मदद मांगने के लिए लहासा का दौरा किया था। 22 मई 1990 को UNLF National Socialist Council of Nagaland Khamplong, United Liberation Front of Assam और कुकी नेशनल आर्मी ने इंडो वर्मा रेवोल्यूशनरी फ्रंट नामक एक संगठन की स्थापना की थी। इस संयुक्त उग्रवादी संगठन का मकसद इंडो वर्मा की आज़ादी के लिए एकजुट संघर्ष करना था। UNLF ने अपना सशस्त्र कैडर बनाने के लिए 1976 में पहली बार कदम बढ़ाया था। उसी समय आर के मेघेन, एन ओकेन और कुछ अन्य लोगों के साथ म्यांमार में सोमरा ट्रैक तक पहुंचे थे ये लोग और वहां मौजूद नागा विद्रोहियों के साथ संबंध स्थापित किए थे। UNLF ने अपना पहला हमला 1990 में किया था, जब उसने लमदान में सीआरपीएफ के काफिले को निशाना बनाया था। 1990 के दशक के मध्य में मेघन के डिप्टी एन ओकेन ने UNLF का साथ छोड़ दिया था और उन्होंने कांगले यावोल कना लूप की स्थापना की थी, जिससे UNLF टूट गया। इसके बाद 10 जून 2000 को KYKL ने UNLF के संस्थापक समरेंद्र की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस समूह ने पहले भी शांति समझौते स्थापित करने की कोशिश की थी, मगर इसकी शर्तों के चलते उन्हें ठुकरा दिया गया था। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.